तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है हैवी ड्यूटी truck driver का कितना सैलरी मिलता है Saudi Arab में। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों, ड्राइवर को मिलने वाली सुविधाएं के बारे में मैं आज बताऊंगा। ड्राइवर को क्या क्या दिया जाता है। कंपनी द्वारा रूम प्रोवाइड किया जाता है, उनका मेडिकल का खर्चा कंपनी उठाती है। कई कंपनी खाना खाना प्रोवाइड कराती है, कई कंपनी खाना नहीं प्रोवाइड करती, तो खाने का पैसा आपको मतलब कंपनी ऐड करके देगी सैलरी में, आपको खाना खुद बनाना पड़ेगा, खुद खाना पड़ेगा। तो खाने का और मेडिकल का और रूम का जो भी है यही है। रूम जो है कंपनी और मेडिकल जो है कंपनी प्रोवाइड कराती है। आपको खाने का पैसा मिलेगा, आपको खाना खुद बनाना है। तो अगर आप ट्रांसपोर्ट कंपनी में तो आपको खाने का पैसा ऐड करके मिलेगा, क्योंकि ट्रांसपोर्ट कंपनी में एक जगह से दूसरी जगह जाओगे, आप रास्ते में रहोगे तो खाना कैसे प्रोवाइड कराएगी कंपनी, इसलिए खाने का उसमें पैसा ऐड होके मिलता है। आप खाना अपना बना के खा सकते हैं या आप होटल से भी खा सकते हैं। कि मैं आप लोग को बताऊं कि ट्रेलर ड्राइवर को कितना सैलरी मिलता है। अगर आप इंडिया से, नेपाल से, बांग्लादेश, पाकिस्तान कहीं से भी हैं, अगर आप Saudi Arab में आकर ट्रेलर ड्राइवर ट्रेलर ड्राइविंग करना चाहते हैं तो आपको वहाँ का वैलिड लाइसेंस होना चाहिए, वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए और आपको ड्राइविंग स्किल आना चाहिए। ये तीन चीज़ें आपके पास हो जाएंगी। उसके बाद आप कहीं भी किसी के ऑफिस के या किसी एजेंट के द्वारा आप वीज़ा अपना प्रोसेसिंग करा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर बात करें सैलरी की, तो सैलरी यहाँ पर फ्रेशर के लिए 1200 रियाल से लेकर 1500 रियाल तक मिलती है। और जो कि रिटर्नर की बात करें तो उनका स्टार्टिंग 1500 से 1700 रियाल तक होता है। लेकिन ये दोस्तों 1500 1700 रियाल आप ये मत सोचिए बहुत कम है, क्योंकि ये फिक्स सैलरी नहीं होती। अगर किसी कंपनी द्वारा फिक्स सैलरी किया जाता है तो उसमें जो फ्रेशर है उनके लिए 2000 से लेकर 2200 2300 रियाल तक होता है। और जो रिटर्न है उनको 2500 रियाल मिलता है, 2500 से ऊपर भी मिलता है जो फिक्स सैलरी पे आते हैं। और बात करें अगर आप ट्रांसपोर्ट कंपनी में आएंगे, ट्रांसपोर्ट कंपनी के जो जो भी काम रहेगा आप ट्रांसपोर्ट कंपनी में करेंगे तो ट्रांसपोर्ट कंपनी का जो है 1200 1500 ऐसा ही सैलरी रहेगा। उसमें आपका ट्रिप बनेगा, जितना आप ट्रिप मारेंगे उतना आपको ऊपर से बनेगा। तो बात करते हैं पूरी मिनिमम मैक्स जो भी है, मिनिमम से लेके मैक्सिमम तक जितनी सैलरी बन जाती है। तो मिनिमम यहाँ पर अगर आप किसी ट्रांसपोर्ट कंपनी में है तो आपका बाईस सौ, तेईस सौ, चौबीस सौ, पच्चीस सौ रियाल तक बनेगा। अगर आप किसी अच्छी कंपनी में जिसके पास काम ज़्यादा है उससे पच्चीस सौ, तीन हज़ार तक भी बनेगा। जो कि मैं बात कर रहा हूँ कि कई भाई लोग बोलते हैं कि इंडिया से आया है उसका सैलरी बारह सौ लगा है, कई भाई नेपाल से आते हैं तो उनका सैलरी एक हज़ार ही रियाल लगता है। तो इसमें फ़र्क कहाँ है? फ़र्क यहाँ है कि हमारी जो करेंसी है इंडियन करेंसी वो थोड़ा कम बनती है। अगर नेपाल करेंसी बात करें तो नेपाल की करेंसी थोड़ा ज़्यादा बनती है। तो इसके लिए आप लोग ये मत दिमाग में रखिए कि उनका हज़ार रियाल है, हमारा बारह सौ रियाल है। पैसा मेरे से ज़्यादा आपका बनेगा, लेकिन बात यही है कि इंडियन का थोड़ा कम बनता है, नेपाल का थोड़ा पैसा ज़्यादा बनता है। तो सभी कंपनियों का अलग अलग रेट है सभी देशों के लिए। तो सभी भाई लोग जितने भी मेरा वीडियो देख रहे हैं तो सब लोग का जितना भी सवाल था इस वीडियो में मैं सबका जवाब दे दिया हूँ कि आपको सैलरी कितना बनेगा ट्रेलर ड्राइवर में। अगर आप ट्रेलर ड्राइवर यहाँ पर हैं, फिक्स हैं, फिक्स किसी कंपनी में है, वो ट्रांसपोर्ट का काम नहीं करती है, सिर्फ अपना काम जो भी छोटा मोटा काम है इधर से उधर इधर से उधर कराती है, उनका है दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में। अगर आप किसी ट्रांसपोर्ट कंपनी में आते हैं, अच्छी कंपनी है, तो उसका पच्चीस सौ से तीन हज़ार के बीच में बन जाता है। बात करें कि आप कितना खर्चा यहाँ पर आता है, खर्चा कितना आता है यहाँ पर। अगर कंपनी आपको रूम दी है, कंपनी आपका हेल्थ देखिए, मेडिकल जो भी सिस्टम है सब कुछ कंपनी के जिम्मेवारी है। अगर आपको खाना बोली कंपनी अपना खाना है तो आपका मिनिमम ढाई सौ से ले मैक्सिमम तीन साढ़े तीन सौ रियाल में आप एक महीने का खाना खा सकते हैं। एक महीने का जो खर्चा आता है इतना ही आता है। और अगर आप उसमें Mobile खर्चा ऐड करें तो Mobile खर्चा सब अपने अपने अकॉर्डिंग रखते हैं। कोई पचहत्तर रियाल में महीना निकाल लेता है, कोई सौ, कोई डेढ़ सौ, कोई दो सौ भी। जिसको जितना इंटरनेट यूज करना है वो इतना उतना बड़ा रिचार्ज करेगा। जो कि बात करें इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान और बांग्लादेश, सभी भाइयों के जो जहाँ से है सभी के लिए सैलरी अलग अलग हो सकती है। तो दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो में अच्छी जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक भी ये वीडियो को शेयर करें ताकि सबको मालूम चले कि Saudi Arab में हैवी ड्यूटी truck driver को सैलरी कितनी मिलती है, क्या-क्या फैसिलिटी मिलती है, सब कुछ ए टू जेड जितनी जानकारी है सब मिल जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।
And I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep.